नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कर्क वार्षिक राशिफल 2023 के बारे में। दोस्तों, साल 2023 कर्क राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है, आज हम इसके बारे में आपको विस्तार से बताएँगे। दोस्तों, कर्क राशि के जातक स्वभाव से दृढ़ निश्चय वाले होते हैं। यह लोग बहुत भावुक और कल्पनाशील होते हैं। इनके अंदर भाषा और संवाद कौशल के खास गुण होता है। इनका दिमाग बहुत तेज चलता है, लेकिन यह लोग स्वभाव से काफ़ी चंचल होते हैं। कुछ मामलों में इनमें आध्यात्मिक गुण भी होते हैं। इनकी याददाश्त काफ़ी तेज होती है। यह स्वभाव से बेहद सरल, संवेदनशील और दयालु होते हैं। दोस्तों, आर्थिक जीवन कैसा रहेगा साल 2023 में? इनका आर्थिक दृष्टिकोण से यह वर्ष अच्छा रहेगा। अष्टम भाव में शनि कुछ अचानक से होने वाले धन लाभ की तरफ संकेत कर रहे हैं। वहीं कुछ पारिवारिक संपत्ति के मामले इस वर्ष निपट सकते हैं। देव गुरु बृहस्पति का गोचर नवम और दसम भाव में रहेगा। इससे भाग्य के प्रभाव से भी यह वर्ष आर्थिक मामले में अच्छा रहेगा। अगर कोई प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते हैं या मकान लेना चाहते हैं तो यह वर्ष आपके लिए अच्छा रहने वाला है। इस साल आपका करियर और व्यापार कैसा रहेगा? करियर और कार्य के हिसाब से यह वर्ष कुछ बेहतरीन होने वाला है। देव गुरु बृहस्पति भाग्य भाव में अप्रैल तक आपके हर कार्य में सहायक होते नजर आ रहे हैं। सत्रह जनवरी से शनि का गोचर आपकी राशि के अष्टम भाव पर होगा। एक तरफ शनि की ढैया की शुरुआत तो दूसरी तरफ कुछ नई संभावनाएं भी शनि के अष्टम भाव गोचर से आपको मिलेंगी। राहु और केतु का गोचर पहले से ही कुछ परिवर्तन की संभावनाएं दे रहा है। अप्रैल के बाद जैसे ही देव गुरु बृहस्पति का प्रवेश मेष राशि पर होगा, कार्य से संबंधित कुछ सावधानी का समय शुरू हो जाएगा। शनि के अष्टम भाव भी यह संकेत करती है कि जल्दबाजी में कोई निर्णय न लिया जाए। नौकरी पेशा लोग अगर स्थानांतरण की प्रतीक्षा कर रहे हैं तो शनि का गोचर उनके लिए लाभदायक साबित होगा। मनपसंद जगह पर स्थानांतरण हो सकता है, लेकिन नौकरी में कड़ी मेहनत से ही अच्छे परिणाम मिलेंगे या संकेत भी मिलता है। पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा? राहु और केतु पिछले कुछ समय से आपके पारिवारिक जीवन में कुछ उथल पुथल का वातावरण बनाए रखे हुए हैं। अप्रैल के बाद जैसे ही देव गुरु बृहस्पति का गोचर मेष राशि में, में पहुंचेगा, पारिवारिक जीवन में चली आ रही परेशानियां समय पर समाप्त हो जाएंगी। शनि का अष्टम भाव में गोचर जो कि जनवरी से प्रारंभ हो जाएगा, पारिवारिक मामले कुछ नई समस्याओं का संकेत करते हैं। कुछ पैतृक विवाद चल रहे हैं, उनको सुलझाने का कार्य करने की सलाह दी जाती है और सारे ही मामले अगर शांति से निपटाए जाएंगे तो जल्द ही सफलता आपको मिलेगी। परीक्षा प्रतियोगिता कैसी रहेगी इस साल? कर्क राशि के छात्रों के लिए वर्ष की शुरुआत अच्छी रहेगी। पंचम भाव पर देव गुरु बृहस्पति की दृष्टि कुछ अच्छी संभावनाओं का संकेत करती है। चौथे भाव में चल रहे राहु आपको कुछ मानसिक रूप से परेशान कर सकते हैं। साथ ही शनि की ढैया वर्ष के प्रारंभ में ही कुछ शुरू हो जाएगी, इसलिए एकाग्रता और अपनी पढ़ाई पर विशेष ध्यान देने की जरूरत रहेगी। जो छात्र विदेश में दाखिले के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं उन, उनका सपना इस साल पूरा होने वाला है। स्वास्थ्य कैसा रहेगा इस साल कर्क राशि वालों का?
इस वर्ष स्वास्थ्य के मामले में आपको कुछ विशेष सावधानी रखने की ज़रूरत है। सत्रह जनवरी से शुरू हो रही शनि की ढैया कुछ मानसिक तनाव देगी। शनि की द्वितीय भाव पर दृष्टि कुछ कुटुंब के मामलों में विवाद के कारण आपको स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। अष्टम भाव में शनि का गोचर वैसे तो बहुत निराशाजनक नहीं है, लेकिन कुछ अचानक से होने वाली बीमारियाँ आपको परेशान कर सकती है। आपके छठे भाव के स्वामी बृहस्पति इस वर्ष अप्रैल तक मीन में, उसके पश्चात मेष में प्रवेश करेंगे। इसका अर्थ यह कि छठे भाव पर अप्रैल के बाद देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि स्वास्थ्य के लिहाज से किसी बड़ी समस्या के न बनने का संकेत करती है। फिर भी कुछ सावधानियाँ रखनी चाहिए, योग व्यायाम नियमित रूप से करना चाहिए। दोस्तों, इस साल आपको भगवान शिव को अक्षत अर्पित करें और शिवलिंग का अभिषेक करें। मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें और हनुमान जी के मंदिर में जाकर दर्शन करें। धन्यवाद।